तो मित्रों नमस्कार। और nta को लेकर के और ये देखिए nta की जो ऑफिशियल वेबसाइट हमने आपके सामने खोली है और देखिए इसमें जो नोटिफिकेशंस की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो नोटिफिकेशन हमारे सामने है, देखिए जो पहला नोटिफिकेशन यहाँ पे है वो फाइनल आंसर की को लेकर के है, फाइनल आंसर की 2019। तो काफ़ी समय लंबे इंतज़ार के बाद में और लगभग जो चौदह तारीख तक की डेट दी गई थी, आज जो तेईस तारीख को इसका जो आंसर की है लगभग नौ नौ दिन बाद ये आंसर की यहाँ पर रिलीज़ की गई है। तो आइए इसको हम देखते हैं ये आंसर की क्या है। तो हमने जैसे ही लिंक को क्लिक किया, हमारे सामने ये आंसर की, ऑफिशियल आंसर की जो हमारे पास है वो nta की हमारे सामने आ चुकी है। और आप देखिए किस तरीके से एक पूरी एक पीडीएफ की फ़ाइल है, एकदम से ये खुल गई है। इसमें जो फाइनल आंसर की है आज इसमें आप ऊपर डेट, डेट देख सकते हैं, तेईस बारह दो हज़ार उन्नीस को ये कंपाइल की गई है, ugc net December 2019 की जो आंसर की है। और इसमें एग्ज़ाम डेट आपको दिए गए हैं। देखिए जो तीन तारीख को एग्ज़ाम हुआ था इकोनॉमिक्स को पहली शिफ्ट में, और डेट वाइज आंसर की आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें मैं कुछ आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए देखिए ये तो बिल्कुल सही है। अगर कहीं पे डॉट डॉट इस तरीके से करेक्ट ऑप्शन किया हुआ है तो इस क्वेश्चन को आपने कैंसिल मानना है और इसके जो मार्क्स होंगे सभी कैंडिडेट को मिलेंगे जो कि इस टेस्ट में अपीयर हुए हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं बहुतों में इस तरीके का डॉट डॉटेड साइन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अलग अलग सब्जेक्ट्स में अलग अलग हैं। देखिए पॉलिटिकल साइंस को देखते हैं हम, तो यहाँ पे लगभग एक क्वेश्चन यहाँ पे है और एक क्वेश्चन यहाँ पे है। तो दो क्वेश्चंस जो हैं उनके आंसर्स यहाँ पे जो हैं कैंसिल हुए हैं और आप देख सकते हैं एक और दो। इसके अलावा आप एक चीज़ और देख रहे होंगे, यहाँ पे एक डॉटेड एक खाली जगह छूटी हुई है क्वेश्चन आईडी में, यानी कि जो इसके ऊपर वाला जो क्वेश्चन है इसके दो आंसर सही हैं, तो दो ऑप्शंस को सही माना गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन को यहाँ पे सही माना गया है। तो ये आपकी फाइनल आंसर की है। इस तरीके से अदर सब्जेक्ट्स को लेकर के फिलोसॉफी है, फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे साइकोलॉजी है, साइकोलॉजी के बाद यहाँ पे सोशियोलॉजी है, एक क्वेश्चन यहाँ पे भी कैंसिल हुआ है। तो ये एक पूरी पीडीएफ की जो फाइल है, देखिए यहाँ पे एक ये हिस्ट्री का है और इसमें भी एक क्वेश्चन के दो आंसर सही माने गए हैं। यहाँ पे भी देखिए इस क्वेश्चन के भी दो आंसर सही माने गए हैं, एक कैंसिल किया हुआ है, एक ये हुआ, एक ये हुआ। तो तीन क्वेश्चन कैंसिल हुए हैं और दो के दो दो आंसर को सही माना है। देखिए यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी में भी एक दो क्वेश्चन कैंसिल हुए हैं, एक क्वेश्चन का आंसर डबल आया है। तो इस तरीके से ये आप मिला सकते हैं। आपको किस तरीके से मिलाना है थोड़ा मैं इसके बारे में बता दूं। ये आपकी क्वेश्चन आईडी है, आप अपने पेपर में क्वेश्चन आईडी को मिलाएंगे और उसके आगे जो उसकी सही आईडी, जो सही आंसर है, जो करेक्टेड ऑप्शंस हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं। तो उसका सही उत्तर ये है, आपने मिलाना है कि आपने कौन सा उत्तर किया है और इसके आधार पर ही आप अपने सही मार्क्स का अनुमान लगा पाएंगे। तो आप सभी अभ्यर्थियों को ऑल the best. आप दोबारा से अपनी आंसर की मिलाइए और कितने मार्क्स आपके यहाँ पे आ रहे हैं आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखें।
जो एक्सपेक्टेड cut off के काफ़ी नज़दीक पहुँच जाएँ कि इस बार का जो cut off है कैसा रहने वाला है। और इस फाइनल आंसर की को देखने के बाद में ही आपको एक अनुमान लग पाएगा कि इस बार का result कैसा रहने वाला है, इस बार की cut off ऊपर जाने वाली है या नीचे आने वाली है। अधिकतर जो अनुमान अब तक लगाए गए हैं कि थोड़ा सा टफ पेपर था तो उसको लेकर के सबका कहना है कि इस बार जो cut off है थोड़ा नीचे आने का अनुमान है। तो ये अनुमान इस फाइनल आंसर की बात की बात इसके बाद क्या सबके जो राय है इसमें क्या कोई परिवर्तन होता है या फिर जो क्वेश्चंस में आप लोगों के डाउट थे, जिन्होंने भी प्रत्यावेदन दिए थे, क्या वो परिवर्तन उनकी इच्छा के अनुरूप हुए हैं या नहीं हुए हैं, या अभी भी किसी को डाउट है, तो ये तमाम चीज़ें अभी भी स्टूडेंट से निकल के आ रही हैं। और अभी तो फिलहाल ये answer key आई है तो आप लोग इसे मिलाइए और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपके क्वेश्चंस में आपके मार्क्स बड़े हों, आपके अंक बड़े हों और ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। तो thank you very much.